Hey guys, Ram Ram, namaskar. आज butterly mashroom बन रहा है किचन में और ये इसके लिए आपको कोई चॉपिंग की ज़रूरत नहीं है, किसी ग्राइंडिंग की ज़रूरत नहीं है। बहुत मज़ेदार बनती है। तो आपसे रिक्वेस्ट है कि रेसिपी देखने के बाद लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दीजिएगा चैनल को। ये देखिए क्या कलर है इसका। और इसके लिए देखिए रफली चॉप कर देना है, सिर्फ चार onion है, तीन टमाटर है और मिर्चों को सिर्फ स्लिट कर देना है बीच से। mashroom को हमने धो के काट लिया था, इसे हल्दी के साथ हमने मैरिनेट कर देना है, दस मिनट छोड़ देना है। अब इस तरह से देखिए हम लोग मसाले को मिला दिए हैं हल्दी को अच्छे से इसमें, और इसे ढक के कुछ देर हम लोग छोड़ देंगे। और एक पैन ले लेंगे हम लोग, एक कढ़ाई ले ली है, उसमें इतना बड़ा butter का टुकड़ा काट के उसमें butter डाल देना है। इसीलिए मैं कह रही हूँ butterly mashroom आज बनने जा रहा है। अब butter थोड़ा मेल्ट हो जाए तो इसमें जो हमने मैरिनेट कर रखा था mashroom को उसे मिला देना है और थोड़ा सा फ्राई कर देना है, ज़्यादा नहीं, थोड़ा सा बस इसमें butter के साथ ये मिक्सअप हो जाए, बस उतना करना है। तो बहुत ही tasty. अब आप देखिए आगे इसका मसाला कितनी जल्दी रेडी होता है, कितनी जल्दी पकता है, आपको कुछ ज़्यादा एफर्ट करने की ज़रूरत नहीं है। कुकर में ही हमने तेल ले लिया, उसमें ज़ीरा एक चम्मच डाल देंगे और एक लाल मिर्च डाल दिया है। बस इतनी चीज़ें डाल के हम लोग इसमें अपने प्याज डाल दे रहे हैं, मिर्चें डाल देंगे और थोड़ा भुन जाए प्याज तो हम लोग टमाटर डाल देंगे इसमें। और ये इतनी जल्दी कुक हो जाता है ना कि आपको बहुत परेशानी की ज़रूरत नहीं है। पाँच मिनट में, में आपका butterly mashroom तैयार हो जाएगा। वीडियो पूरी देखिएगा गाइज़, अच्छी लगती है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिएगा। नहीं अच्छी लगती है, आपका कुछ इसमें सुझाव है तो वो भी बताइएगा। I will try to follow it to improve myself. अब इसमें देखिए अदरक को इस तरह से ग्रेट कर देना है, कुछ भी नहीं करना है, सीधा सारी चीज़ें हमने कुकर में डाली हैं। अदरक को इस तरह से ग्रेट कर लिया है और इसे हल थोड़ा पानी डाल के ढक्कन लगा देंगे। तो ज़्यादा नहीं, आप आधी कटोरी पानी डालिए और इसे ढक्कन लगा के रख दीजिए। एक दो विसिल लाए फिर इसको हम लोगों को हटाना है। तो बहुत ही tasty, बहुत ही healthy आपका butterly mashroom बनके तैयार हो जाएगा। दो तीन विसिल के बाद हमने देखिए ढक्कन हटाया है और ये इस तरह से कुक हो गई है। अब इनको अपने स्पून से ही हम लोग थोड़ा सा क्रश करते हुए आ, इनको हल्का सा आ, मिक्स कर देंगे चलाते हुए। अब इसमें देखिए मसाले डाल रहे हैं तो हल्दी डाल दी है और नमक डालेंगे, हींग डालेंगे, लाल मिर्च पाउडर और थोड़ी सी धनिया का पाउडर डाल देंगे। तो ये लगभग आधा चम्मच, एक चम्मच इस हिसाब से हमने डाला है। बहुत ज़्यादा मसाले भी नहीं डालने हैं इसमें। देखिए सारी चीज़ों को हमने मिक्स कर दिया है, थोड़ा इसमें उबाल आने देंगे और ये हमारा बिल्कुल परफेक्ट मसाला बनके तैयार है mashroom के लिए।
अब ये उबाल उबाल आ गया है इसमें। अब हम लोग देखिए इसमें अपने mashroom मिला दे रहे हैं और mashroom को भी मिक्स करके फिर से इसको ढक देना है और दो तीन विसल लगा के बस आपका mashroom रेडी है। फिर से ढक्कन लगा दिया है और इसे दो तीन विसल आने तक छोड़ देंगे। और ये देखिए आपका Butterly mashroom तैयार है। बिल्कुल इस तरह से आप बनाएंगे ना, आपका पाँच मिनट में ये बन जाएगा और बहुत ही स्वादिष्ट बनेगा। आप एक बार ट्राई कीजिएगा। इस तरह से मसाले की और mashroom की रेसिपी शायद ही आपने देखी होगी। अब साथ में धनिया पत्ती से इसे गार्निश कर दे रही हूँ और ये बन गई सब्ज़ी हमारी। तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिएगा गाइज़ और अपना ख्याल रखिएगा, अपनों का ख्याल रखिएगा। आपको बहुत बहुत धन्यवाद, आपने मेरी वीडियो देखी है। तब तक के लिए Ram Ram और टेक केयर, फिर मिलती हूँ।